दोस्तो, FastTrack Revolt FR1 जिसका आप बेसावरी से इंतियार कर रहेते हैं, अभी इस टाइम 1695 की इंट्रोडिटिव प्राइस पे लॉंच होई है, वर डेफिनेटली इसकी प्राइस कुछ दुनों में बढ़कर 2.1 रॉपय के अराउंड हो जाएगी, तो यदि आपको यह इस प्रा दाड़े, इस smartwatch के कुछ ऐसे feature, जो की 17 रॉपय के price point पे इस smartwatch को बेहतर बनाते हैं, उन में से एक है advanced chipset जो की इस price point पे इस तिमाल करा है, इस chipset से आपकी smartwatch की speed है वह तो बेहतर होगी, बट आपकी जो sensor accuracy है वह भी काफी best होने वाली है, और इस smartwatch में आपको ultra UV display मिल जाती और डिस्प्ले के साइस के साब से इसके पेक्शल लिएशन भी काफी अच्छे लगे मुझे 360 इंटू 360 पेक्शल लिएशन कर सपोर्ट मिल जाता है इसमार्ट बाकि इसमें एडवांस गूटूथ का सपोर्ट है वो खुए कर प्रप्राय का फीचर भी दिया है और वाई यह से स्मार्ट बाच में आपको आईवी स्टेट की रेटिंग में मिल रही है लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जागी है तो वाई जब तक यह स्मार्ट बाच अपनी इंट्रोट प्राइस पे बिक रही है मतलब 17 रुपए में जब तक इसके जो फीचर है वेल्यू करेट करते हैं बढ़ यह स्मार्ट बाच जब दो यह रुपए या फिर उससे जाला की बिकेगी उस टाइम आपको कुछ ऐसी कमी है इसमें देखेंगी जो इस टाइम इसके प्राइस पॉइंट के वए से नहीं देख रही है जैसे कि इसकी बिल्ड क्वाल्टी इसमें आपको पॉलिकारमेंट बिल्ड मिल रही है क्योंकि अगर इसमें मेटलिक बिल्ड होता तो भाई यह स्मार्ट बाच काफी बेटर बन जाती दूसरी चीज एमलेट डिस्प्ले क्योंकि आपको बताया आजकल दो जार रुपए में भी कुछ ब्रेंट्स एमलेट डिस्प्ले दे रहे हैं तो यदि यह स्मार्ट बाच दो जार से 25 रुपए की बिखेगी तो उस टाम हमें एमलेट डिस्प्ले की कमी खलने वाली है आती हैं जो कि इसको काफी अची टककर दे सकती हैं जैसे कि अगरी डिसेंटली लॉंच होई अल्ट इस पंग प्रो जो कि इस टाम दो यार रुपए की मिल रही है और उसमें आपको एमलेट डिस्प्ले और इससे अच्छे लुक्सन डिजाइन मिल जाते हैं और वह आपको तो मैं यह यह आपको ग्रैप करना है तो इसी प्राइस पॉइंट पर कर लो क्योंकि सेल के बाद इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ने वाली है और उस राइस प्राइस पॉइंट पर आपको इसके अप्टीशन में और भी कई सारी स्मार्ट वोच जाएंगी उन्ही स्म झाल